Hello everyone, welcome to Avyan IAS Academy. मैं हूं अंजलि कौशिक और आज फिर मैं एक नेक्स्ट वीडियो लेके आई हूं जो हमारा ऑलरेडी एक कोर्स चैनल पे चल रहा है सीटेट का, उसी के कंटिन्यूएशन में मैं आज आपके लिए नेक्स्ट वीडियो लेके आई हूँ। तो आज जो हम टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं, पहले हम ये देख लेंगे कि हमने कितना कर लिया है। अभी प्रीवियस वीडियो में हमने इनके एमसीक्यूज़ भी किए थे, जितना मैं करा चुकी हूँ इस वाले सारे पार्ट के इधर तक। और आज जो है हम कवर करने वाले हैं आपके ये दो टॉपिक, ठीक है। आज हम आपके ये दो टॉपिक, ये दो टॉपिक हम आपके कवर करेंगे आज, ठीक। Critical perspective of the construct of intelligence and then multi dimensional intelligence. I will try to cover it in this one video, but maybe आपकी कंटिन्यूएशन में एक और वीडियो आए। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं हमारे आज के टॉपिक से, which is critical perspective of the construct of intelligence and multi dimensional intelligence. अब जहां हम बात करते हैं इंटेलिजेंस की, तो how can we define intelligence, right? How can we define intelligence? हर किसी की एक पर्टिकुलर टर्म है, मतलब हर कोई उसको डिफरेंट टर्म के साथ या डिफरेंट डेफिनेशन के साथ बताता है कि वो इंसान इंटेलिजेंट है या इंटेलिजेंस क्या है। हर कोई अपने अपने पर्सपेक्टिव से बताता है। तो अगर हम बात करें सबसे पहले जो हमारे कुछ मेजर पायनियर थे, सबसे पहले हमारे जो मेजर पर्सन थे वो थे अल्फ्रेड बीनेट, ठीक है। अल्फ्रेड बीनेट जो थे, इन्होंने बोला judgement otherwise called good sense, practical sense, initiative और the faculty of adapting oneself to the circumstances. इंसान अपने सर्कमस्टांसेस से कैसे अडप्ट करता है वो आपका इंटेलिजेंस कहलाता है, as per the Alfred Binet. अब जो अल्फ्रेड बीनेट थे उन्होंने बेसिकली ये जो टर्म दी इसको हम one factor theory of intelligence भी मानते हैं। One factor theory of intelligence और single factor theory of intelligence, ठीक है, इसको हम ये भी मानते हैं। अब आगे हम नेक्स्ट की बात करेंगे तो नेक्स्ट जो डेफिनेशन है वो है आपकी डेविड वेक्सलर की। डेविड वेक्सलर ने जो बोला था, उन्होंने कहा था intelligence is the global and aggregate capacity of an individual to think rationally, act purposefully and deal effectively with his और हर एनवायरनमेंट। कि इंसान कितना रैशनैलिटी से, कितना इफेक्टिवली अपने एनवायरनमेंट के साथ डील कर पा रहा है, उसको हम इंटेलिजेंस बोलेंगे, राइट। उसको हम क्या बोलेंगे? इंटेलिजेंस बोलेंगे। तो ये आपकी डेविड वेक्सलर की जो टर्म थी, जो उन्होंने एक पर्टिकुलर डेफिनेशन दी, उन्होंने ये दी। तो दोनों ने ऑलमोस्ट सेम ही चीज़ बोली है, ठीक है। इन्होंने बोला है कि अडेप्टिंग टू सर्कमस्टांसेस इन्होंने बोला है कि थिंक रैशनली और act purpose, purposefully and deal effectively with her his और हर एनवायरनमेंट। तो ऑलमोस्ट सेम चीज़ बोली है, बट इन्होंने जो टर्म है उसको डिफरेंट कर दिया है थोड़ा, और डेफिनेशन को थोड़ा सा डिफरेंट कर दिया है। इन्होंने बोला है कि अडेप्टिंग टू द एनवायरनमेंट, इन्होंने बोला है डीलिंग विद द एनवायरनमेंट। ठीक है, आगे चलते हैं, विच इज़ समहाउ सेम। अब इंटेलिजेंस, व्हाट इट इंक्लूड, अगर हम बोलते हैं एक टर्म इंटेलिजेंस तो उसके अंदर हम किस किस चीज़ को कंसीडर करते हैं। अब इंटेलिजेंस को अगर हम देखें तो इंटेलिजेंस में क्या क्या आपका इंक्लूड होगा, aptitude, interest, personality and values, ये चारों ही चीज़ आपकी इंटेलिजेंस में इंक्लूड होती हैं। देन अगर हम हिस्ट्री ऑफ इंटेलिजेंस को देखें तो उसका क्या मतलब, जो फर्स्ट थे हमारे फ्रांसिस गैल्टन, उन्होंने क्या बोला था that intelligence was hereditary and that it could be tested by looking at how the people perform on sensory motor task. कि इंसान फिजिकली किसी टास्क को किस तरीके से परफॉर्म कर रहा है सेंसरी मोटर के थ्रू, जो सेंसरी मोटर टास्क होते हैं उसके बेसिस पे उन्होंने बताया कि हम इंटेलिजेंस को नाप सकते हैं। देन एल्फ्रेड बीनेट जी आए। अब एल्फ्रेड बीनेट जो है वो उनका नाम आपको इंटेलिजेंस टेस्टिंग में बार बार देखने को मिलेगा, वो काफ़ी मेजर काम इधर करके गए हैं। There is a Stanford Binet test, ठीक है, जो आज भी यूज़ होता है इंटेलिजेंस टेस्टिंग के लिए, ठीक है। और ये जो है वो बनाया मेजरली इन्होंने ही था, बस उसके जो स्टैंडर्डाइज था, मतलब एक पर्टिकुलर लेवल पे रिलायबिलिटी वैलिडिटी जो हम बोलते हैं, जो हम आगे कराएँगे आपको स्टैंडर्डाइजेशन ऑफ टेस्ट में, वो जो चीज़ें हैं टेस्टिंग की वो लुइस टर्मन ने की, और इस वजह से इस पूरे स्केल को बनाने का या इस टेस्ट को बनाने का जो मेजर श्रेय है वो लुइस टर्मन को जाता है। इधर इनका नाम मेंशन्ड है, ठीक है। अब हम आगे देखते हैं that what he suggested basically the concept of mental age. इन्होंने किस चीज़ का कॉन्सेप्ट दिया, मेंटल एज का। अब मेंटल एज क्या होती है, the average abilities of a children within a certain age group and develop the test, ठीक है। अब उन्होंने क्या करा, इसके थ्रू हम क्या मेजर कर सकते हैं कि एक एज ग्रुप में जब बच्चा होता है, ठीक है, तो एवरेज चाइल्ड जो है वो नॉर्मल परफॉर्म करते हैं, राइट। तो एक एज ग्रुप में एवरेज चाइल्ड जो होता है उसकी क्या कैपेसिटी होती है, उसको हम क्या बोलते हैं, mental age, that is which measure of intelligence based on the average abilities of a children within a certain age group, ठीक है ना। एक बच्चा एक सर्टेन एज ग्रुप पे होने की वजह से किस मेंटल एबिलिटीज़ को प्रॉपरली कर सकता है, क्या-क्या उसकी मेंटल एबिलिटीज़ उस टाइम पे वो परफॉर्म कर सकता है। जैसे पियाजे ने हमारी स्टेजेस दी थी, अब उसमें क्या हो रहा था, मेंटल, अ, जो एबिलिटीज़ थी वही तो टाइम टू टाइम इंक्रीज हो रही थी, तो उसी हिसाब से इन्होंने भी बोला कि जो मेंटल एज होती है, बेसिकली मेंटल एज क्या होगी कि उस टाइम पे एवरेज बच्चा किस लेवल पे है, कितनी वो केपेबल, मतलब केपेबल है, कितना वो एबल है, ठीक। Then there is a chronological age as well. Chronology, chronological age जो आपकी होती है, एक सेकेंड।
क्रोनोलॉजिकल एज जो इनकी होती है, क्रोनोलॉजिकल मतलब होती है आपकी एग्जैक्ट एज। अगर आपकी बात करी जाए एग्जैक्ट एज की, जो आपकी फोर्टीन ईयर हो सकती है। देन अगर बात करें मेंटल एबिलिटीज़ वाली एज की, ठीक है, अगर हम मेंटल एज की बात करें तो वहाँ पे क्या है, अगर एक बच्चा अपनी एवरेज जो उसके एज ग्रुप में है उनके आ, क्या कहते हैं, उनके साथ परफॉर्म नहीं कर रहा है, मतलब उनसे थोड़ा सा डेविएटेड है, या तो उनसे लो है काफ़ी ज़्यादा या उनसे काफ़ी ज़्यादा हाई है, ठीक है, तो उसको हम इधर कंसीडर करते हैं किसमें, मेंटल एज में। सपोज एक बच्चे की क्रोनोलॉजिकल जो एज है वो कितनी है, फोर्टीन, ठीक है, लेकिन अगर उसे हम मेंटल एज के हिसाब से देखें, ठीक है, मेंटल एज के हिसाब से उसका कितना हो जाता है, मेंटल एज अगर हम उसकी देखेंगे तो वो हो जाएगी सपोज सिक्स, कि वो क्रोनोलॉजिकल अगर ग्रोथ देखें, मतलब एज के हिसाब से अगर हम देखें तो वो बच्चा चौदह साल का है, लेकिन अगर उसकी मेंटल एज देखें, जहाँ बात आती है कैपेबिलिटीज़ की, एबिलिटीज़ की, काम करने की मेंटली, तो वहाँ पे वो कहाँ स्टैंड कर रहा है, सिक्स पे। तो ये दोनों डिफरेंट होती हैं, ठीक है। अब हम आगे देख लेते हैं टाइप्स ऑफ इंटेलिजेंस टेस्ट। पहले हम बात करेंगे टाइप ऑफ इंटेलिजेंस टेस्ट की। जो आईक्यू का फॉर्मूला है वो भी आपका स्टैनफोर्ड बीनेट टेस्ट में ही आया है। उसमें बेसिकली हम मेंटल एज और क्रोनोलॉजिकल एज इंटू हंड्रेड कर देते हैं, that is mental age upon chronological age into hundred. तो ये आपका आईक्यू का फॉर्मूला है, ठीक है, इंटेलिजेंट क्वेश्चन जिसे हम बोलते हैं, वो आपका इन्होंने ही दिया है। इन्होंने जो पीछे ये जो दो थे, कौन कौन, Alfred Binet and Lewis Terman. तो ये तुम्हारा आईक्यू का जो मेजर फार्मूला है वो उसी टेस्ट में यूज़ होता है, उसी के थ्रू हम आगे एक बच्चे का आईक्यू या उसकी लेवल जान पाते हैं कि वो कहाँ स्टैंड कर पा रहा है। अब इसमें क्या है कि जो क्रोनोलॉजिकल एज इधर है वो हमारी सिक्सटीन से ऊपर कभी कंसीडर नहीं होती, क्योंकि सिक्सटीन के बाद अगर हम देखेंगे तो जो स्टैनफोर्ड बीनेट टेस्ट है वो इतना रिलायबल नहीं रहता, ठीक है। और जो मेंटल एबिलिटीज़ हैं वो एक तरीके से थोड़ा सा स्टैटिक हो जाती हैं, बच्चा पूरे तरीके से डेवलप हो जाता है, इसलिए सिक्सटीन इधर हाईएस्ट रहेगी, लोएस्ट कैन बी एनी, ठीक है, mental age can be any, but chronological age इधर सिक्सटी से ऊपर नहीं जाती। अब हम स्टार्ट करते हैं आगे टाइप्स ऑफ इंटेलिजेंस टेस्ट। अब इंटेलिजेंस टेस्ट की जहाँ बात करते हैं तो सबसे पहले हमारे होते हैं साइकोलॉजिकल टेस्ट, ठीक है। It is an objective and standardized measure of an individual's mental और बिहेवियरल कैरेक्टरिस्टिक्स। ये क्या है, स्टैंडर्डाइज मेजर है, अच्छे तरीके से रूल्ड है, रूल्ड मतलब कि उसकी नॉर्म्स हैं, ठीक है, अच्छे तरीके से इसकी नॉर्म्स वगैरह डेवलप्ड हैं, और ये क्या बताएगी एक इंडिविजुअल का मेंटल और behaviour characteristic. Then coming to the second which is interview.
इंटरव्यू हमें पता है कैसे होता है कि हम पर्सन टू पर्सन कांटेक्ट करते हैं, उससे बात करते हैं। इंटरव्यू आपका स्ट्रक्चर्ड भी हो सकता है जिसमें आप पहले से ही क्वेश्चंस लेके जाते हैं। इंटरव्यू आपका अनस्ट्रक्चर्ड भी हो सकता है जिसमें आप ऑन द स्पॉट क्वेश्चंस पूछते हैं। देन इंटरव्यू आपका सेमी स्ट्रक्चर्ड भी हो सकता है जिसमें कुछ क्वेश्चंस आप ऑलरेडी डेवलप करके लेके जाते हैं और बाकी के जो क्वेश्चन होते हैं वो आप on the spot as per the answer आप उनसे पूछ लेते हैं। Then speaking about the case study, case study क्या होता है कि हम एक ही सब्जेक्ट को इन डेप्थ पढ़ते हैं। जैसे अगर हम क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट की बात करें वो केस स्टडी का यूज़ करते हैं। मेडिकल एरिया में केस स्टडी का यूज़ बहुत होता है। जब आप किसी प्रीवियसली है, मतलब प्रीवियसली जो चीज़ें हुई हैं, आप एक उसका पॉइंट ढूंढना चाह रहे हो कि उसका कॉज क्या है, ठीक है, किस रीज़न से वो चीज़ हुई है, तो वहाँ पे केस स्टडी का बहुत यूज़ किया जाता है। एक सिंगल पर्सन को या सिंगल केस को उठा के बहुत डीपली पढ़ा जाता है। तो then there is case study is an in depth study of an individual in terms of his her psychological attributes, psychological history and physical environment. वो किस एरिया में पला बड़ा है, उसकी क्या साइकोलॉजिकल हिस्ट्री है, इससे पहले तो उसे कोई साइकोलॉजिकल दिक्कत नहीं थी, अभी नई नई आई है, तो वो सारी चीज़ें इसके अंडर आती हैं। ये बर्थ से लेके आपका उस पॉइंट तक हर पॉइंट को कंसीडर करने की कोशिश करते हैं हम केस स्टडी में। देन देयर इज ऑब्जर्वेशन, ठीक है। ऑब्जर्वेशन में क्या होगा कि हम एक पर्सन को ऑब्जर्व करेंगे। अब observation can be in vitro, ठीक है, कि हम उस इंसान को प्रॉपरली, क्या कहते हैं, एक तो होता है हमारा नेचुरलिस्टिक ऑब्जर्वेशन जिसमें हम उसको उसके नेचुरल एनवायरनमेंट में ही क्या करेंगे, ऑब्जर्व करेंगे और उससे हम चीज़ों को प्रिडिक्ट करेंगे। Then there is other kind of observation जहाँ हम इंसान को प्रॉपर लेबोरेटरी में बिठा के ऑब्जर्व करेंगे, ठीक है। तो ऑब्जर्वेशन भी दो तरीके की होती है। Then there is disgust observation जहाँ पे हम उन लोगों के साथ ही काम करेंगे बिना बताए और तब उनको ऑब्जर्व करेंगे। Then there is kind of observation basically. तो ऑब्जर्वेशन में क्या होगा, it involve systematic, organise and objective procedure to record behavioural phenomena occurring naturally in the real time, ठीक है। कैसे करेंगे इसमें, रियल टाइम में जो चीज़ें हो रही है उनको हम ऑब्जर्व करेंगे और उस हिसाब से प्रिडिक्ट करेंगे। Then there is self report, जहाँ बात आती है सेल्फ रिपोर्ट की वहीं बात आ जाती है क्वेश्चनेयर की। In which, in method in which a person provides factual information about himself, herself or opinions, belief, etc. that she or he holds. अब इसमें हम डायरेक्ट उस पर्सन को ही बोल देते हैं एक रिपो कि भाई बताओ अपने बारे में बताओ। अब वो ऑब्जेक्टिवली भी हम उसे टेस्ट दे सकते हैं, हम सब्जेक्टिवली भी दे सकते हैं। तो again open ended question and close ended questions भी इसमें आ सकते हैं। तो इसके भी सब डिविजन्स होंगे। देन हम चलते हैं अपनी नेक्स्ट स्लाइड पे। अब next slide is critical perspective, एक second, critical perspective of the construct of intelligence. Critical perspective, the word criticals indicates what it indicates.
तो basically critical indicates positive negative दोनों ही चीज़ों को हम देखेंगे, किसने कौन से व्यूज़ दिए, किसने इंटेलिजेंस के बारे में क्या बोला, किसने इंटेलिजेंस की क्या अंडरस्टैंडिंग दिखाई, तो वो सब हम इसके अंडर कंसीडर करेंगे। इसीलिए क्रिटिकल पर्सपेक्टिव है। फर्स्टली पॉजिटिव नेगेटिव दोनों को देख के we come to the conclusion. तो that's how the critical perspective basically works. तो अब हम आगे देखते हैं। The first is intelligence has been defined in many ways. ठीक है, फर्स्ट अब इंटेलिजेंस ऑब्वियसली क्रिटिकल पर्सपेक्टिव है तो अपने अपने ओपिनियंस आएंगे, पॉजिटिव नेगेटिव, कोई क्या बोल रहा है, कोई कैसे क्रिटिसाइज कर रहा है, तो सब चीज़ें आएंगी, ओपिनियंस आएंगे, व्यूज़ आएंगे, पॉजिटिव्स आएंगे, नेगेटिव्स आएंगे, वो सारा आपका क्रिटिकल के अंडर आएगा कि हम प्रॉपर तरीके से एक जो टॉपिक होता है उसको एकदम पॉजिटिव नेगेटिव कंक्लूजन सब हम उसके बारे में पढ़ लेते हैं, सब हम उसको एनालाइज कर लेते हैं प्रॉपर तरीके से ब्रेक डाउन करके, तो वो हम क्रिटिकल पर्सपेक्टिव के अंदर कंसीडर करते हैं। Then अगर हम बात करें इंटेलिजेंस के बारे में तो कुछ लोग इसे हायर लेवल एबिलिटीज़ बोलते हैं, जैसे कि abstract reasoning, mental representation, problem solving, decision making, right. कुछ लोग क्या बोलते हैं कि अरे ये तो इंटेलिजेंस इंटेलिजेंट है। क्यों है वो इंटेलिजेंट? क्योंकि उसकी हायर लेवल एबिलिटीज़ अच्छी है, वो क्रिएटिव है, ठीक है, मेंटल रिप्रेजेंटेशन उसके पास अच्छी है, डिसीजन मेकिंग, अरे ये तो बहुत अच्छे डिसीजंस लेता है, ठीक है, तो उसको हम क्या मान के चलते हैं कि वो बंदा बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट है या वो बच्चा बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट है। Then the ability to learn, emotional knowledge, creativity, adaptation to meet the demands of the environment effectively, right. उसके बाद आ, कुछ लोग ये भी मानते हैं कि अरे इसको तो बड़ी जल्दी चीज़ें याद हो जाती हैं, ये तो बड़ा इंटेलिजेंट है, ठीक है, अरे ये तो इमोशनली इमोशनल पर्सपेक्टिव पे बहुत अच्छे से डील कर लेता है इमोशंस के साथ, तो ये इमोशनली बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट है, नॉलेज अच्छी है, क्रिएटिविटी अच्छी है, ये तो बड़ा अच्छे से अडॉप्ट कर लेता है। तो इंटेलिजेंस के बहुत सारे वो हैं, मतलब बहुत सारे पर्सपेक्टिव है। Intelligence is very multi dimensional construct अगर हम देखें तो इसे हर पर्सपेक्टिव में इंटेलिजेंस को हम देख सकते हैं, whether it is emotional, whether it is psychological, whether it is physical, मतलब whether it is practical, whether it is analytical, there kind of intelligence. आगे जो हमारी थ्योरीज आएंगी, किसी ने कुछ बताया है, किसी ने कुछ बताया है, किसी ने कुछ बताया है, multi factor theories are there, two factor theories are there, तो वो हम सारा डिस्कस करेंगे। और the next is psychologist have developed several contrasting theories of intelligence as well as individual test that attempt to measure this very concept. अब साइकोलॉजिस्ट क्या कर रहे हैं, वो उस चीज़ को मेजर करने की कोशिश कर रहे हैं, किसको? इंटेलिजेंस को। उसके लिए उन्होंने बहुत सारे टेस्ट बन चुके हैं कि ये इसको मेजर करता है, ये इसको मेजर करता है, ठीक है। तो उन हम टेस्ट को भी पढ़ेंगे। अभी पहले हम इसको देख लेते हैं थ्योरीज को।
So theories of intelligence, the first one is Spearman. Basically जो पहले मैंने आपको एक चीज़ बताई थी कि अल्फ्रेड बीनेट ने एक थ्योरी दी थी, मतलब single factor theory was there, जो मैंने ऊपर मेंशन किया था, तो वो इससे पहले आई थी, ठीक है, इससे पहले आई थी। That was single factor theory कि एनवायरनमेंट के साथ कैसे एक पर्सन अडाप्ट कर लेता है, वो आपका इंटेलिजेंस के अंडर कंसीडर होता है। ये हमारी सेकेंड थ्योरी आ गई है जो है स्पीयरमैन्स जनरल इंटेलिजेंस। अब इसको हम टू फैक्टर थ्योरी भी कंसीडर करते हैं। क्या बोलते हैं हम इसको? Two factor theory as well. Two factor हम इसको क्यों बोलते हैं? देखो स्पीयरमैन ने दो फैक्टर दिए, one is G and other is S. G is for general, ठीक है, जनरल फैक्टर, ठीक है, वो हमारा क्या है G. Then there is specific factor जो हमारा क्या है एस। तो जनरल फैक्टर क्या होगा, sorry it is not visible, ठीक है। अगर हम बात करें जनरल फैक्टर की, तो जनरल फैक्टर हमारा क्या होगा, that it will help, it is general intelligence, वो हर एरिया में आपको हेल्प करेगा। बेसिकली द जो आपका बेस होगा इंटेलिजेंस का, ठीक है, वो आपका किसमें आएगा, जनरल इंटेलिजेंस के अंडर। अ, जैसे सपोज हमें एक, हम बात करते हैं कि, अ, क्रैमिंग, ठीक है, cramming, learning, learning basically will go for learning. अगर हम लर्निंग की बात करते हैं तो लर्निंग क्या है, लर्निंग एक आपका बेसिक फैक्टर है, ठीक है, जनरल फैक्टर है। जिसकी लर्निंग अच्छी होगी वो आगे जाके कॉन्सेप्ट अच्छे बनाएगा, वो आगे जाके अच्छे से चलेगा, अच्छे अच्छे मतलब कंस्ट्रक्टिविज्म उसमें जाएगा, अच्छे अच्छे तरीके से वो, मतलब basically learning is the base. अगर उसको उसका फैक्ट ही नहीं पता है तो वो आगे नहीं कंस्ट्रक्ट कर पाएगा, तो वो आपका जनरल फैक्टर में आ जाएगा जो आपका इवेंचुअली पूरे, अ, इंटेलिजेंस का बेस बनाएगा। तो वो आपका क्या होगा, जनरल। और जो जनरल होगा वो हर किसी में क्या होगा, ऑलमोस्ट कॉमन होगा, ठीक है। He showed that the intelligence consisted of a general factor which is G factor and some specific factors which are S factor, ठीक है। क्या बोलते हैं उसे, S factor, uh, general fact, uh, factor which is G factor and then there is S factor. अब S factor का क्या हुआ, S factor is basically higher order. Higher order मतलब, uh, it can be specific, like I am good with maths, maybe I will be good with math, uh, मतलब suppose I am good with maths, तो वो क्या है, वो मेरा स्पेसिफिक फैक्टर है। I am good with dance, तो वो मेरा क्या है, स्पेसिफिक फैक्टर है। लेकिन बेस इसका क्या है, बेस इसका यही है, जनरल फैक्टर है। जनरल फैक्टर से जो स्पेसिफिक फैक्टर्स हैं उस पे हम आते हैं। General is basically I am adapting to the environment, मैं चीज़ों को देख रही हूँ, मैं चीज़ों को समझ रही हूँ, मैं चीज़ों को याद कर रही हूँ, एंड इवेंचुअली जो स्पेसिफिक एबिलिटीज़ जो मेरे पास आएंगी वो किसके ऊपर बेसिस होंगी, जनरल फैक्टर पे। So general factor is a huge G factor जो आपका अंडरलाई करेगा पूरी प्रोसेस को, and there is then there is small specific factors.
ठीक है, then there is small small specific factors जो आपके पर्टिकुलर डोमेन में होगा, ठीक है, आपकी पर्टिकुलर स्पेशलाइजेशन में होगा। Maybe it can be dance, it can be आपका, अ, क्या कहते हैं learning, it can be your mathematical, it can be singing, it can be anything else. तो specific can be anything, but general is the single one which is same. Then coming to the second theory, which is, which is Lewis Thurstone intelligence theory. इन्होंने हमारे सेवन प्राइमरी मेंटल एबिलिटीज़ दी थी। कितनी प्राइमरी मेंटल एबिलिटीज़ दी थी? सेवन, ठीक है। इन्होंने सेवन टर्म में इंटेलिजेंस को बांट दिया था कि ये सारी एबिलिटीज़ होती हैं जो कंसिस्ट करके एक इंटेलिजेंस की टर्म को बनाती हैं। तो अब हम वो सेवन वाली देख लेते हैं। The first is word fluency. Word fluency के अंदर आपका आएगा ability to use quickly. Word fluency में आपका आएगा ability to use quickly and fluency in performing such task as rhyming, solving anagrams, doing crosswords and puzzle. तो वर्ड फ्लुएंसी क्या होगा कि कितनी जल्दी जल्दी आप वर्ड्स प्रोड्यूस कर पा रहे हैं, कितनी जल्दी जल्दी आपका ब्रेन स्टॉर्म होके आप, अ, वर्ड्स को प्रोड्यूस कर पा रहे हैं। Then there is verbal comprehension, ability to understand the meaning of word, concept and idea. When speaking about verbal comprehension, comprehension is basically चीज़ों को तोड़ के एनालाइज करके हमने समझ लिया है तो उसको हम कॉम्प्रिहेंशन बोलते हैं। तो वर्बल कॉम्प्रिहेंशन के अंदर क्या आएगा कि आप चीज़ों को कितनी जल्दी समझ रहे हैं, कॉन्सेप्ट्स को कितनी जल्दी समझ रहे हैं, तो वो इंटेलिजेंस किसके अंदर आएगा आपका verbal comprehension. Then there is numerical ability which is related to maths, ठीक है। Then there is spatial visualisation, ठीक है, जिसमें हम पैटर्न्स की बात करते हैं, ठीक, पैटर्न्स की बात करते हैं। पैटर्न्स मतलब कि जैसे हमने एक पर्टिकुलर आपको सपोज ये दे दिया, ठीक है। अब now I ask you that what does it show. Maybe there are people who will say it is a circle, then there are people they will say it is a star, ठीक है। तो मल्टी, ये क्या है हमारा स्पेशल इंटेलिजेंस है कि हम अपने स्पेस के साथ या हम जो, अ, क्या कहते हैं, अ, आपकी ये पैटर्न्स हैं उनको हम कैसे मैनिपुलेट करके कैसे हम नई नई फॉर्म में ले आते हैं, तो वो आपका स्पेशल, अ, स्पेशल विजुअलाइजेशन में आता है। Then perceptual speed, perceptual speed में आपका ability to grasp, uh, det-, perceptual details quickly, accurately to determine similarities and differences between the stimuli. Perceptual speed का मतलब है कि जब हम परसेप्ट करते हैं चीज़ों को, मतलब जब हम उन्हें बेसिकली ब्रेन के, अ, मतलब जब हम उन्हें ब्रेन में प्रोजेक्ट कर रहे होते हैं तो उस टाइम पे हम कितना स्पीडली और कितना एक्यूरेटली उसे कर लेते हैं, तो वो हमारा क्या होता है perceptual speed. Then there is memory, memory is basically learning. Then there is inductive reasoning. Inductive reasoning मतलब।
Ability to derive rules and principle from presented information. Inductive reasoning का क्या है, जिसमें हमारे पास कुछ इन्फॉर्मेशन होगी उससे हम एक रीज़न दे देंगे कि ओह ये इस वजह से हुई है। स्पीकिंग अबाउट द एग्जाम्पल, जैसे अगर सपोज हमने कीचड़ देखी तो विल से कि अरे बारिश हुई थी शायद, तो ये क्या है, ये एक रीजनिंग है कि हमें कुछ इन्फॉर्मेशन मिली, हमें कुछ स्टिमुलाई दिया, ठीक है, उसकी हमने रीजनिंग कर दी, तो वो आपकी किसके अंडर आएगी, इंडक्टिव रीजनिंग के पार्ट में। अब हम आगे चलते हैं, तो जो हमारी थर्ड थ्योरी है, ठीक है, थर्ड थ्योरी इज जो हमारी हॉवर्ड गार्डनर ने दी थी, मल्टीपल इंटेलिजेंसेस। इन्होंने क्या बोला था, there are multiple intelligences and total eight intelligences जो इन्होंने दिए थे कि eight, there are eight kind of intelligences. अब वो मैंने यहाँ दिखाया हुआ है कि एक तो म्यूजिकल होगा, musical is related to music, ठीक है, उस इंसान का जो may be singing, may be वो कोई आपका ये जो इंस्ट्रूमेंट है उसको प्ले करे, तो उसका म्यूजिकल जो इंटेलिजेंस है वो ज़्यादा हाई होगा। देन देयर इज़ विजुअल, जो लोग बहुत पिक्चर स्मार्ट होते हैं। Then there is intrapersonal, intrapersonal is about self smart. Self smart मतलब हम अपने आप को लेके, अपने आप को लेके कितने ज़्यादा कॉन्शियस हैं, कितने ज़्यादा एक्टिव हैं खुद को लेके, खुद को कितना समझ पा रहे हैं, खुद के लिए हमारा कॉन्सेप्ट क्या है, तो वो आपका सेल्फ स्मार्ट में आएगा। देन देयर इज़ नेचुरलिस्टिक, ठीक है, हम नेचर के साथ एनवायरनमेंट के साथ कैसे डील कर रहे हैं। Then there is logical smart, जो आपका मैथमेटिकल में आएगा कि हम कितनी जल्दी चीज़ों को लॉजिकली प्रोसेस कर लेते हैं। Then there is word smart which is linguistic, कि हम वर्ड्स को कितनी जल्दी प्रोसेस कर लेते हैं, कितनी जल्दी उसका मीनिंग समझ लेते हैं। Then there is intrapersonal, interpersonal. Interpersonal के अंदर आपका क्या आएगा, this one is intrapersonal, sorry, and this is interpersonal. Interpersonal का मतलब आएगा कि आपके रिलेशंस, आप जब किसी के साथ भी रिलेशंस जो आपके हैं, मदर फादर फैमिली, ठीक है, किसी के साथ भी जो है, आप उनको लेके कितने ज़्यादा स्मार्ट हैं, वो कितने अच्छे से आपने संभाले हुए हैं। देन देयर इज़ काइनोएस्थेटिक, जो आपका बॉडी स्मार्ट होगा, ठीक है। अब अगर हम बात करें इंटेलिजेंस की, तो जिसके पास म्यूजिक वाला अच्छा है वो ऑब्वियसली सिंगिंग वाली साइड पे आपका होगा। Then there is visual smart, जो आपके पेंटर वगैरह है, जो आर्किटेक्ट्स बन जाते हैं। Then there is intrapersonal smart, ये लोग अपने आप को लेके बहुत ही ज़्यादा कॉन्शियस रहेंगे, अपना इन्हें अपनी बॉडी को बहुत अच्छे से समझेंगे, उसकी नीड, उसकी केयर, उसकी नर्चरिंग, उन सबको लेके बहुत ज़्यादा स्मार्ट रहेंगे, ठीक है। देन देयर इज़ नेचुरलिस्टिक, कि अपने आसपास का जो एरिया है उसको लेके बहुत ज़्यादा अवेयर रहेंगे। देन लॉजिकल स्मार्ट, ये लोग मैथ्स में अच्छे रहेंगे। Then there is linguistic smart, जो आपके ये जो क्या कहते हैं, जो आपके ये प्रवक्ता जो बन जाते हैं, ठीक है, स्पीकर जो बन जाते हैं, वो आपके इसमें आएँगे। Then there is inter inter personal, interpersonal में आपके वो लोग आएँगे जिनके रिलेशंस जो भी हैं वो बहुत पॉजिटिवली उन्होंने हैंडल किए हुए हैं, बहुत अच्छे से उन्होंने समझे हुए हैं, rather than going for bad. अगर ये इंटेलिजेंस कम होगा तो आपके रिलेशंस ख़राब होंगे। देन काइनेस्थेटिक, ये वो लोग हैं जो स्पोर्ट्स वगैरह में ज़्यादा जाते हैं, तो इनके बॉडी स्मार्ट होते हैं। अब हम नेक्स्ट थ्योरी पे चलेंगे। Next theory is Arthur Jensen. अब देखो, जैसे मैंने आपको बताया था that there is G factor, then there is special abilities. तो इन्होंने इन्हीं थ्योरीज को बेसिकली जो आपकी स्पीयरमैन की थ्योरी मैंने आपको बताई थी, टू फैक्टर की थ्योरी को, उसे ही थोड़ा सा आगे बढ़ाया था। तो हम पढ़ लेते हैं पहले। He propose a hierarchical model of abilities at two levels, level one and level two. उन्होंने दो लेवल दिए थे मेंटल एबिलिटीज़ के, which is level one and level two. Arthur Jensen जो हमारे हैं वो काफ़ी ज़्यादा कॉन्ट्रोवर्शियल साइकोलॉजिस्ट भी रहे हैं, क्योंकि जब उन्होंने लेवल वन और लेवल टू एबिलिटीज़ का बताया था तो उन्होंने एक रेशियल डिफरेंसेस इसमें क्रिएट कर दिया था। उन्होंने बोला था कि research में there is a racial difference when it comes to level two abilities which are higher order skills, and उसमें जो एशियंस हैं उन्होंने सबसे अच्छा परफॉर्म करा है, then there is American and then there is African. So there is a racial difference between the intelligence in which second level of abilities. And speaking about the level, level one, वो सबकी ऑलमोस्ट सेम थी, लेकिन लेवल टू जो थी, जो हायर ऑर्डर स्किल्स थी, वो आपकी क्या थी, रेशियल डिफरेंसेस उसमें थे, जो आपके अफ्रीकन्स थे उनमें कम थी, और जो एशियंस थे उनमें हाईएस्ट थी, और जो अमेरिकन्स थे वो आपके बीच में रिलाई कर रहे थे। अब अगर हम लेवल वन एबिलिटीज़ की बात करें तो ये सिर्फ एसोसिएटिव लर्निंग है, ठीक है, ठीक है, जो ऑलमोस्ट सेम होती है, जैसे रोट लर्निंग और मेमोरी। तो उसमें इसने क्या बोला कि रोट लर्निंग, मेमोरी, इन सब चीज़ों में चाहे वो अमेरिकन हो, चाहे वो एशियन हो, चाहे वो आपका अफ्रीकन हो, वो सारे ही सेम थे। Then level two abilities which are cognitive competence involve high order skills, they transform the inputs to produce effective output. अब ये क्या था कि जो सेकंड लेवल जो एबिलिटीज़ है वो क्या कर रही है, वो जो हमें इनपुट मिला है वो उसे क्या कर रही है, ट्रांसफॉर्म कर रही है। यहाँ पे जब आर्थर जेंसन ने ये बात बोली that there is racial difference between level two abilities, तो यहीं पर ये थ्योरी जो थी आपकी वो बहुत कंट्रोवर्शियल हो गई। इसीलिए इस वाली जो टर्म है इसको बहुत ज़्यादा थोड़ा।
इग्नोर भी किया जाता है, बट लेवल टू एबिलिटीज़ की जो उन्होंने थ्योरी दी थी उन्होंने वो ये दी थी। देन ये उन्होंने तीन तरीके की थ्योरी, तीन तरीके की एबिलिटीज़ और दी थी। उन्होंने बोला था कि जब स्पेसिफिक फैक्टर होता है उसके बाद भी there are two type of abilities which are level one and level two. Level one के अंदर आपकी ये वाली आएंगी जो आपके एसोसिएटिव लर्निंग का पार्ट है। देन स्पेसिफिक एबिलिटीज़ की अगर हम बात करें तो ये आपकी कौन सी आएंगी, ये लेवल टू वाली एबिलिटीज़ आएंगी, ठीक है, लेवल टू वाली एबिलिटीज़ आएंगी जो आपको और ज़्यादा, उस जो आपको इनपुट मिला है उसको ट्रांसफॉर्म करके आप कुछ रिप्रोड्यूस कर पाएंगे, ठीक है, बेसिकली आप कुछ रिफ्लेक्ट कर पाएंगे, तो वो आपकी हायर ऑर्डर स्किल्स में आती है। और जो आपकी लर्निंग और रोट लर्निंग वगैरह होती है वो आपकी फर्स्ट ऑर्डर थिंकिंग में आती है और लेवल वन में आती है। देन देयर स्टर्नबर्ग्स थ्योरी, ठीक है, स्टर्नबर्ग ने जो थ्योरी दी थी वो दी थी ट्रायआर्किक थ्योरी ऑफ इंटेलिजेंस। कौन सी theory? Triarchic theory of intelligence. तीन टाइप का इसने इंटेलिजेंस दिया था, एक तो आपका एनालिटिकल, एक आपका क्रिएटिव, देन प्रैक्टिकल इंटेलिजेंस। कौन सा? एनालिटिकल, क्रिएटिव और प्रैक्टिकल इंटेलिजेंस। अब एनालिटिक की अगर हम बात करें तो ये आपका बात करता है आपके एकेडमिक अचीवमेंट के बारे में। किसके बारे में? एकेडमिक अचीवमेंट के बारे में, कि आप जो चीज़ें समझ पा रहे हो उनको कितने अच्छे से समझ पा रहे हो, कितने अच्छे से एनालाइज कर पा रहे हो। If I give a give you a question, तो उस क्वेश्चन को आप पढ़ के उससे कितना समझ पा रहे हो वो आपका एनालिटिकल में आता है। Then there is creative intelligence. Creative intelligence के अंदर आपका आता है imaginative and innovative problem solving, ठीक है। क्रिएटिव, क्रिएटिव क्या होता है? When we comes to creative, creative is basically novel ideas, right, जो पहले ना हुए हो, कुछ डिफरेंट, जिसको हम डाइवर्जेंट थिंकिंग भी बोलते हैं, तो वो सब आपका क्रिएटिव के अंदर आता है। तो speaking about it, creative intelligence, imaginative and innovative problem solving क्या है? इनोवेटिव, कुछ नया इनोवेशन कर देना, तो वो आपका क्रिएटिव इंटेलिजेंस में आएगा। Then there is practical intelligence. Practical intelligence की बात करें तो ये लोग स्ट्रीट स्मार्ट होंगे। क्या होंगे? Street smart. Practical intelligence का मतलब कि हमारी जो लाइफ है, जो हमारी डे टू डे लाइफ जिससे हम प्रैक्टिकली डील कर रहे हैं, हम उसको लेके कितने इंटेलिजेंस, हम उसको लेके कितने स्मार्ट है, how we resolve our problems, तो वो आपका प्रैक्टिकल इंटेलिजेंस के अंडर आएगा। देन आप इनकी एक बार डेफिनेशन पढ़ लेते हैं। Analytical intelligence also referred to as componential componential intelligence refers to intelligence that is applied to analyze or evaluate problems and arrive at solution. This is what the traditional IQ test measure. ठीक है, क्या कर रहे हैं हम? कंपोनेंशियल, बेसिकली कंपोनेंट्स में तोड़ के उसको बहुत अच्छे से हम एनालाइज करके क्या उसका आंसर निकाल लेते हैं। That's why it is also known as componential intelligence. और वही सेम है कि जो हमारी, हमें कुछ एक पर्टिकुलर क्वेश्चन दिया है या हमें कुछ भी एकेडमिक जो इशू है उसको हम एकेडमिक जो हमें टर्म या एकेडमिक जो हमें डेफिनेशन दी गई है, एकेडमिक कुछ भी हमें दिया गया है तो हम उसको कितनी जल्दी एनालाइज कर लेते हैं, तो वो हमारा एनालिटिकल में बेसिकली आ जाता है। और यही अब हमारा जो ट्रेडिशनल आईक्यू टेस्ट होते हैं वो इसी को ही टेस्ट करते हैं। Then अगर हम बात करें कि क्रिएटिव इंटेलिजेंस की, तो एज I said कि गो बियॉन्ड नोवल आइडियाज़ होंगे, इंटरेस्टिंग आइडियाज़ होंगे, इमेजिनेशंस होंगी। इमेजिनेशन मतलब अगर कुछ आउट ऑफ द बॉक्स आपको सोचना है तो इमेजिनेटिव तो वो हो गई, तो आपका क्रिएटिव इंटेलिजेंस का पार्ट है। Then practical is how we fit in the environment and how we deal with it effectively, तो वो आपका प्रैक्टिकल के अंदर आ जाएगा। अब हम आगे चलते हैं रेमंड कैटल की थ्योरी पे, ठीक है। जो रेमंड कैटल थे इन्होंने टू टाइप ऑफ इंटेलिजेंस दिया था, ठीक है, two type of intelligence which is which is fluid intelligence, ठीक है, is the ability to problem solve in novel situation without referencing prior knowledge but rather through the use of logic and abstract thinking. Fluid intelligence can be applied to any novel problem because no specific prior knowledge is required. As you grow older, fluid increases and then starts to decrease in the late 20s. अब फ्लूइड इंटेलिजेंस बेसिकली क्या होता है, जिसके लिए जो हमारा बाय बर्थ जैसे हम धीरे धीरे रीजनिंग और इन सबको आगे बढ़ाते हैं, उसके साथ साथ हमारा ये वाला जो इंटेलिजेंस है, हम कितना इफेक्टिवली इन्वायरमेंट से डील कर लेते हैं, कितना अच्छे तरीके से डील कर लेते हैं बिना प्रायर नॉलेज के, तो वो आपका आता है फ्लूइड इंटेलिजेंस के अंडर। अभी मैंने रिसेंटली किसी की कोई तो आ, क्या कहते हैं कि किसी का एक एग्जाम्पल मैंने सुना था दैट कोई बच्चा था, उसके फादर उसके एग्ज़ाम से एक दिन पहले एक्सपायर हो गए थे और उसका फाइनल एग्ज़ाम था, तो उसकी मदर ने even though the person called, उसकी मदर ने उसे नहीं बताया, ही से she said कि आपसे तब बात करेंगे आपके फादर जब आप पेपर ख़त्म कर लोगे अच्छे से। तो बच्चे को लगा कि चलो ठीक है, पापा से तब बात कर लूँगा, बट जब वो घर पहुँचा तो उसको पापा मिले नहीं। तो फिर उसने पूछा दैट आपने ऐसा क्यों करा, तो उन्होंने बोला कि चलो ठीक है, एक चीज़ गलत हो गई थी, दूसरी चीज़ तो ठीक होती, उसको तो हम चेंज नहीं कर सकते। तो ये आपका फ्लूइड इंटेलिजेंस का पार्ट है कि मे बी वो मदर जो थी वो कभी स्कूल नहीं गई थी या कुछ भी जो भी था, वो कभी शायद उन्होंने कभी डील भी नहीं करा होगा, बट उनमें फिर फिर भी इतना लेवल ऑफ इंटेलिजेंस था जिसको हम फ्लूइड इंटेलिजेंस बोलेंगे कि उन्होंने इससे बहुत इफेक्टिवली डील कर लिया कि ठीक है सिचुएशन ऐसे ख़राब है, we can make it better. Then there is crystallize intelligence, ठीक है। क्रिस्टलाइज इंटेलिजेंस की जहाँ हम बात करते हैं, refer to the use of previously acquired knowledge such as specific facts learned in school or specific motor skills or muscle memory. As you grow older, accumulate knowledge and crystallized intelligence increases. ठीक है, क्रिस्टलाइज इंटेलिजेंस क्या है, जो हम अपने फैक्ट और अपने स्कूल और इन सबसे गेन करते हैं। जो हमें नॉलेज होती है वो हमारा क्रिस्टलाइज नॉलेज होती है कि हमारे पास जी के बेसिकली से हम बोलते हैं जनरल नॉलेज, वो आपकी क्रिस्टलाइज इंटेलिजेंस में आती है कि हम आगे जाके उन चीज़ों को कैसे यूज़ कर पाते हैं। ये हमने सीखा नहीं है, ये हम सीखते हैं, चाहे स्कूल से सीखे, चाहे लोगों से सीखे, चाहे मीडिया से सीखे, इसको हम सीखते हैं, ठीक है। ये वाला जो इंटेलिजेंस है वो थ्रू आउट द टाइम, अगर हम एज होते हैं, एज के थ्रू वो इंक्रीज ही होता रहता है, ठीक है। लेकिन फ्लूइड इंटेलिजेंस क्या है कि वो आफ्टर लेट ट्वेंटीज़ आपका वो डिक्रीज़ होने लग जाता है, वो कैपेसिटी आपकी डिक्रीज़ होने लग जाती है। तो ये इन दोनों का बेसिकली डिफरेंस है। और एक इन्होंने आपका कुछ एक हमारा टर्म है फ्लाइन इफेक्ट, ठीक है। फ्लाइन इफेक्ट क्या बोलता है कि because of environment what happen is कि आने वाली जनरेशन हमेशा आईक्यू में अपनी प्रीवियस जनरेशन से थोड़ी सी ज़्यादा होती है। तो ये बेसिकली फ्लाइन इफेक्ट के अंदर आता है। Then there is a creativity intelligence hypothesis, creativity threshold intelligence threshold hypothesis, which says कि एक particular level of intelligence necessary है, बट इंटेलिजेंस सफिशिएंट नहीं है क्रिएटिविटी के लिए। तो एक टर्म तक ये पॉजिटिवली कोरिलेट करते हैं, उसके बाद इनका कोई रिलेशन नहीं है, ना इंटेलिजेंस का ना क्रिएटिविटी का। अब हम बात करते हैं normal probability curve which is NPC. तो ये जो है ये सुनने में बड़ा अजीब अजीब लगता है, फर्स्ट में वो आपको थोड़ा डिफिकल्ट भी लगेगा, लेकिन आप उसे सॉल्व करना सीख जाएंगे। तो ये बेसिकली कर्व क्या बताता है, ये हमारा बताता है एक पूरी पॉपुलेशन को। That's why we call it normal probability curve, ठीक है, एनपीसी। ये हमारा बताता है पूरी पॉपुलेशन के बारे में, in which we says that this is the mean which is zero. Mean को हम क्या कंसीडर करेंगे, ज़ीरो। मोड भी यही है, मीन भी यही है और आपका मीडियन भी यही है, ट्रिपल एम यही है जो है, ठीक है। और ये आपका बिल्कुल फिफ्टी परसेंट पॉपुलेशन जो है वो इधर रिलाई करेगी। बेसिकली जब हम किसी भी चीज़ की बात करते हैं, देखो एक्सट्रीम्स पर जो पॉपुलेशन होती है वो हमेशा कम होती है। Most of the population relies in the average area, so this is what the average area is, ठीक है। Here the thirty four percent, here the thirty four percent, it makes it totally sixty eight point two percent. तो सिक्सटी एट पॉइंट टू परसेंट, तो मोस्टली जो पॉपुलेशन है वो आप कहाँ रिलाई करती है, आपकी एवरेज एरिया में। किसमें? एवरेज एरिया में। Then ये आपका पॉपुलेशन है ऐसे वाला। फिर अगर हम बात करें साइड्स की, तो यहाँ पे आपका कितना है, थर्टीन पॉइंट सिक्स, थर्टीन पॉइंट सिक्स। अब ये जो लोग हैं ये कौन है, बॉर्डर लाइन वाले लोग हैं। कौन है, बॉर्डर लाइन वालों में है, ठीक है।
ये आपका एवरेज था, ये आपको इंटेलिजेंस में मैं अभी इसको अप्लाई करना सिखाऊंगी आपको, ठीक है। ये आपका इंटेलिजेंस था, तो मोस्टली लोग आपके कहाँ रिलाई कर गए, इससे लेके इसमें, ठीक है। Then अगर हम बात करते हैं थर्टी, ये थर्टीन पॉइंट सिक्स वाले और थर्टीन पॉइंट सिक्स इधर, इधर क्या होगा, बॉर्डर लाइन वाले होंगे, ये थोड़े से अच्छे होंगे, ठीक है, बिट गुड। Then जो ये वाले लोग होंगे ये क्या होंगे, अ बिट बैड, ठीक, एवरेज से थोड़े से पुअर, और ये क्या होंगे, एवरेज से थोड़े से अच्छे, ठीक है। तो ये आपके बॉर्डर लाइन पे होंगे। Then अगर हम बात करें इधर वाली, ये जो पॉइंट है, ये जो छोटा सा पॉइंट है टू पॉइंट वन वाली, अब यहाँ तक हमारी कितनी पॉपुलेशन कंसीडर हो गई है, थर्टीन पॉइंट सिक्स, थर्टीन पॉइंट सिक्स। अगर हम बात करें इस एरिया की तो इसमें कितनी पॉपुलेशन आपकी रिलाई कर गई है, इसमें आपकी टोटल सिक्सटी एट पॉइंट टू ये वाली दोनों, then there is thirteen, then there is thirteen point six point six, तो ये आपका कितना आ गया ट्वेंटी सेवन। तो यहाँ पे आपका प्लस ट्वेंटी सेवन अगर हम कर देंगे टोटल ट्वेंटी सेवन परसेंट, मतलब टोटल आपकी मिला के ऑलमोस्ट नाइन्टी सिक्स परसेंट जो पॉपुलेशन है वो आपकी इसमें आ गई है। कितनी, नाइन्टी सिक्स। तो नाइन्टी सिक्स परसेंट ऑफ पॉपुलेशन जो है वो इसी में कवर हो जाती है, एक तो एवरेज में, उसके बाद बॉर्डर लाइंस में। Then अगर हम बात करें इस वाले की जो आपका एक्सट्रीम्स है, टू पॉइंट वन इधर है, टू पॉइंट वन इधर है, तो ये कौन है, ये बिल्कुल एक्सट्रीम वाले हैं, ये बिल्कुल ही पुअर हैं, बिल्कुल पुअर, एक्सट्रीम पुअर। और ये कौन है, एक्सट्रीम बैड, गुड, सॉरी, ये कौन हो गए, एक्सट्रीम गुड हो गए। ये हमारा बीच का मेनिस्कस हो गया, ठीक है, बीच वाले एरिया हो गया। अब बीच के जो इधर होगा वो आपका एवरेज होगा, एक स्टैंडर्ड डेविएशन, एक स्टैंडर्ड डेविएशन। ये जो हमने यहाँ पॉइंट मेंशन करा हुआ है इसको हम बोलते हैं स्टैंडर्ड डेविएशन। बेसिकली एक line is equal to one standard deviation, एक होता है प्लस में, एक होता है नेगेटिव में। तो ये आपका minus one standard deviation from the mean, then there is second minor, uh, standard deviation from the mean, then minus second, minus three and minus four. तो ये आपका क्या होता है, स्टैंडर्ड डेविएशंस होते हैं बेसिकली कि मीन से जो आपका डाटा है वो कितना फ्लक्चुएटेड है, उसको हम क्या बोलते हैं, स्टैंडर्ड डेविएशन। अब ये जो नॉर्मल प्रोबेबिलिटी कर्व मैंने यहाँ पे आपको समझाया है, उसको समझाने का रीज़न क्या है वो मैं आपको बताती हूँ। आगे हम चलेंगे अपने इंटेलिजेंस केस पे।
एवरेजेस पे। अब अगर हम बात करें, देखो मैंने आपको बताया कि मोस्टली जो लोग हैं वो किसमें आपके रिलाई करेंगे, एवरेज में, राइट। तो वो आपकी ये वाली स्टैंडर्ड डेविएशन थी, ये वाली स्टैंडर्ड डेविएशन, ठीक है। कितने में ये, मतलब अब आपका इधर मीन अगर हम बात करें एनपीसी की इंटेलिजेंस के पर्सपेक्टिव में, मैं आपको एक बार पीछे लेके चलती हूँ, आप पहले इसको देख लो। देखो अगर हम बात करें यहाँ पे मीन की, तो यहाँ पे मीन आपका निकलेगा हंड्रेड, ठीक है, मीन आपका कितना निकलेगा हंड्रेड। Then ये कुछ बच्चे, ये कुछ बच्चे, ये आपके कितने आ गए टोटल, सॉरी ये आपका फिफ्टी परसेंट इधर हो गया, ये आपकी एक स्टैंडर्ड डेविएशन, ये आपकी दूसरी स्टैंडर्ड डेविएशन, ये आपकी तीसरी डेविएशन और ये आपकी लास्ट वाली डेविएशन, सेकंड डेविएशन और लास्ट वाली डेविएशन आपकी ऐसे होगी। तो अगर हम इस-, इसे उधर जाके मेंशन करते हैं, किधर, एनपीसी पे, नॉर्मल प्रोबेबिलिटी कर्व पे अगर हम इसे मेंशन करते हैं तो यहाँ पे आपका क्या आ जाएगा, hundred which is average IQ, then there will be one twenty, here will be eighty, ठीक है, then here will be one forty and here will be sixty, right. एक स्टैंडर्ड डेविएशन के हिसाब से अगर हम आगे जाके अब इसे वापस देखते हैं तो two percent of the population extremely low, तो ये आपकी किसके अंडर कंसीडर हुई है, इधर कि टू परसेंट पॉपुलेशन जो है इनका आईक्यू कितना है, एक सेकेंड, इनका आईक्यू कितना है आपका बिलो सेवेंटी, राइट, बिलो सेवेंटी, मैंने यहाँ सिक्सटी मेंशन करा, आप इधर कर लो सेवेंटी को, ठीक है, तो आपका कितना होएगा, बिलो सेवेंटी चला जाएगा। Then there are thirteen percent of population जो बिलो एटी रिलाई करेगा, बिलो एटी और eighty five, seventy nine, seven point five of the population. ओहो, they have mention more standard deviations, इधर भी है इधर भी है, ठीक है, तो वो इशू है आपका। बाकी इसका मेजर जो है वो हम यही लेते हैं, जो हमारे स्टैंडर्डाइज्ड, अ, टेस्ट हैं, वेक्सलर्स अडल्ट स्केल जो हो गए उनमें हम यही लेते हैं। तो हंड्रेड, वन ट्वेंटी, फोर्टी और eighty and here is sixty, हम इसी तरीके से कंसीडर करके चलते हैं। ट्वेंटी की ही स्टैंडर्ड डेविएशन बेसिकली जो स्टैंडर्डाइज फॉर्म इंटेलिजेंस का उसमें यूज़ होती है, तो हम उस हिसाब से भी चल रहे हैं। तो ये हमारा मीन हो गया, these are below, जो आपके बिल्कुल आपके क्या कहते हैं थोड़ा सा पुअर है, ये आपके एवरेज रेंजेस में आ गए दोनों वाले। फिर उसके बाद अगर इसकी बात करें तो ये आपके, अ, बिट गुड वाले उसमें आ गए कि थोड़े से अच्छे हैं, then ये आपके थोड़े से बुरे वाले जोन में आ गए। इधर अगर वा-, इधर वाली अगर हम बात करें वन फोर्टी अबोव, तो ये आपके गिफ्टेड चाइल्ड हो गए। क्या हो गए आपके गिफ्टेड चाइल्ड।
और यहाँ पे अगर हम बात करें तो ये आपके क्या हो गए, एम आर, जो आपके प्रॉपर एम आर होंगे, जिनको हम बोलेंगे स्पेशल चाइल्ड। तो दैट्स हाउ द इंटेलिजेंस का जो हमारा एक प्रॉपर, अ, कंस्ट्रक्ट है वो पूरी पॉपुलेशन में किस तरीके से बटा हुआ है। अब हम एक बार वापस से इसे ही देख लेते हैं। ये आपकी जो आई क्यू रेंजेस हैं उनको थोड़ा सा मॉडिफाई करके बांटा गया है। जो मेजर स्टैंडर्डाइज फॉर्म है वो वैसे ही यूज़ होती है, that's why I was getting confuse. Then अब हम देख लेते हैं कि एवरेज हमारे कितने आएँगे नाइन्टी टू हंड्रेड में, जिसमें हमारी fifty percent of the population जो है वो रिलाई करेगी। अगर हम यहाँ देखें तो हमने इसमें कितनी कर दी थी, सिक्सटी फोर कर दी थी। तो सिक्सटी फोर कैसे हो गई थी, थोड़ा सा इधर से थोड़ा सा इधर से वाला आ गया था। हम्म, तो अब हम इन पॉइंट्स को देख लेते हैं, पर्टिकुलर पॉइंट्स को। ये ज़्यादा स्पेसिफाइड है, ज़्यादा डिफाइंड है। अगर I Q seventy और बिलो है तो वो क्या हम कंसीडर करेंगे, एक्सट्रीमली लो, और उसमें आपकी सिर्फ दो परसेंट पॉपुलेशन आएगी। Then अगर I Q seventy one to seventy nine है तो वो आपकी बॉर्डर लाइन हो जाएगी। बॉर्डर लाइन मतलब, अ, स्पेशल चाइल्ड और उसके बीच का, वो आपका seventy five, seven point five population उसमें आएगी। Then there is eighty to eighty nine, जो लो होंगे थोड़ा एवरेज से, वो आपके sixteen percent of the population करेंगे। एवरेज में आपके फिफ्टी परसेंट रिलाई करेंगे, जिसकी लिमिट नाइन्टी टू वन टेन है। Then अगर हम बात करें वन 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 से वन ट्वेंटी तक, तो वो आपके ब्राइट में आएँगे, जो sixteen percent of the population में रिलाई करेंगे। Then अगर हम बात करें one twenty one to one thirty, तो वो आपके वेरी ब्राइट आएँगे, जिसमें आपकी seventy five percent of the population उसमें, अ, सॉरी सेवन पॉइंट फाइव पॉपुलेशन उसमें रिलाई करेगी। Then there is one thirty one आएँगे और उसके अबव वाले जो बहुत कम होंगे, मतलब जो गिफ्टेड चाइल्ड होंगे बहुत कम होंगे, जो टू परसेंट में आपके रिलाई करेंगे। अगर हम टोटल को कर लेंगे तो टोटल आपका हंड्रेड परसेंट बन जाएगा। थोड़ा सा जो मेजर हम एनपीसी में अप्लाई करने में इसका इशू हुआ है वो इधर हुआ है कि अगर आप इसकी रेंजेस बना, ये रेंजेस इन्होंने दिए, this is basically a frequency distribution. अगर हम बात करें एग्जैक्ट पॉइंट्स की तो ये आपका ऑलमोस्ट सेम ही आंसर देगा। तो नॉर्मली जो पॉपुलेशन जो है, अ, उसमें जो इंटेलिजेंस का कंस्ट्रक्ट है वो इसी तरीके से बटा हुआ है। जो एवरेज जो लोग हैं, मतलब मोस्टली जो लोग हैं वो आपके कहाँ रिलाई करते हैं, एवरेज में। और एवरेज आपका कहाँ होता है, one standard deviation from the mean which is this part. ठीक है, इसमें आपके sixty four point two percent of the person rely करते हैं। उसके बाद आपका अगर थोड़ा ज़्यादा एक पर्सन हल्का सा बिलो एवरेज है या आपका बॉर्डर लाइन पे है तो वो आपका इधर रिलाई करता है। फिर आपका जो स्पेशल चाइल्ड है वो आपका 2.1 में रिलाई करता है, जो बहुत कम होते हैं एक्सट्रीम वाले केसेस। देन अगर हम इधर बात करें तो दैट इज़ टू, ये आपके थोड़ा सा स्मार्ट होते हैं rather than the average, better than the average. Then there is this one जो आपके गिफ्टेड होते हैं, और ये गिफ्टेड भी बहुत कम होते हैं। तो that's how the intelligence is distributed among the population. अब इसके बाद कुछ और थ्योरीज हैं इंटेलिजेंस की जो हमारी रह गई हैं, वो जो है हम आपकी नेक्स्ट वीडियो में कराएंगे। आज का जो सेशन है हम यहीं रैप अप करते हैं। अब आगे जो एमसीक्यू की प्रैक्टिस है और आगे जो हमें और टॉपिक्स करने हैं उसके लिए आप हमारे चैनल पे बने रहिए। हम ये जो आपको सिखाया है इसे पढ़ते रहिए, रिवाइज करते रहिए। एमसीक्यू की सीरीज साथ के साथ चलती रहेगी, उसको भी ध्यान से देखते रहिए। Till then bye.